जय हिंद प्यारे साथियों, unique study with Ajay YouTube channel पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। देखो, कल हमने नैक के बारे में पढ़ लिया था, जो आपको अच्छे से समझ में आ गया था। फिर मैं NBA के बारे में पढ़ा दिया था और मैं ए आई सी टी ई के बारे में पढ़ा दिया था और ए आई यू के बारे में पढ़ा दिया था, इंडियन एसोसिएशन ऑफ यूनिवर्सिटीज़। ठीक है, National Assessment and Accreditation Council, National Board of Accreditation, All Indian Council of Technical Education, इन चारों के बारे में मैंने बताया था। देखो, जो ए आई सी टी ई है वो टेक्निकल एजुकेशन से रिलेटेड है, NBA है ये भी टेक्निकल एजुकेशन से रिलेटेड है, क्योंकि NBA की जो स्थापना है, NBA को जो एस्टेब्लिश करने का काम है वो भी किसने किया था, ए आई सी टी ने किया था। NBA को ए आई सी टी के द्वारा ही स्थापित किया गया था। ठीक है, और NBA और ए आई सी टी में मैंने एक बहुत ही बड़ा डिफरेंस बताया था कल मैंने, तो आपको उसका रिप्लाई देना है। क्वेश्चन ये है कि यदि किसी टेक्निकल इंस्टीट्यूट की स्थापना होती है तो उसको मान्यता देने का काम कौन करता है, और किसी टेक्निकल कोर्स की शुरुआत होती है तो उसको मान्यता देने का काम कौन करता है, किसी टेक्निकल यूनिवर्सिटी की मान्यता रद्द करने का काम कौन करता है, और किसी टेक्निकल कोर्स की मान्यता रद्द करने का काम कौन करता है। ठीक है, मैं दोनों तरीके से क्वेश्चन पूछ रहा हूँ, टेक्निकल इंस्टीट्यूट और टेक्निकल कोर्स दोनों को बनाने का काम कौन करता है, स्थापित करने का काम कौन करता है, और टेक्निकल कोर्स और टेक्निकल इंस्टीट्यूट की मान्यता रद्द करने का काम कौन करता है। उसके बाद हम पढ़ते हैं NBA के बारे में। देखो, एन और इसके अलावा जो नैक है, नैक क्या करता है कि जितने भी सामान्य यूनिवर्सिटी हैं, जितने भी सामान्य कॉलेज हैं, उनको मान्यता देने का काम और उनकी मान्यता रद्द करने का काम कौन करता है, नैक करता है। इसके अलावा जितने भी टेक्निकल यूनिवर्सिटी हैं उनके मानकों का निर्धारित करने का काम, मानक निर्धारित करने का काम और टेक्निकल यूनिवर्सिटियों के प्रत्यायन का काम कौन करता है, ये भी आपको बताना है। और नैक के टोटल आठ क्षेत्रीय कार्यालय हैं, वो आपको याद होना चाहिए, जिसमें सबसे नया क्षेत्रीय कार्यालय इसका हैदराबाद में बना है। और अभी इसके अलावा ये और बताओ, नॉर्मल जो यूनिवर्सिटी होती हैं, नॉर्मल जो इंस्टीट्यूट होते हैं, नॉर्मल जो हायर एजुकेशनल इंस्टीट्यूट होते हैं, उनको फंड देने का काम कौन करता है, और टेक्निकल यूनिवर्सिटी एवं टेक्निकल जो इंस्टीट्यूट होते हैं उनको फंड देने का काम कौन करता है। NBA का जो ऑफिस है वो न्यू दिल्ली में, NBA के जो अध्यक्ष हैं वो के के अग्रवाल हैं। अब हम थोड़ा आगे बढ़ते हैं और यहाँ से मैं शुरुआत करता हूँ ICAR की। ICAR का फुल फॉर्म होता है Indian Council of Agriculture Research. देखो, सारी चीज़ें मैं यहाँ पर रटाने की कोशिश करूँगा, समझाने की कोशिश करूँगा, ज़िंदगी में नहीं बोलोगे। ए आई सी टी ई में टेक्निकल एजुकेशन शब्द आ रहा था, इसलिए वो टेक्निकल एजुकेशन से रिलेटेड था। और अपनी, अपना वर्कलोड कम करने के लिए ए आई सी टी ने NBA को गठित किया। यहाँ पर क्या है, ICAR है, Indian Council of Agriculture Research है। अब यहाँ पर एग्रीकल्चर शब्द जुड़ा हुआ है, एग्रीकल्चर रिसर्च शब्द जुड़ा है तो एग्रीकल्चर रिसर्च शब्द हमें किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, हमें बता रहा है कि यहाँ पर एग्रीकल्चर पर फोकस किया जा रहा है, पर जो एग्रीकल्चर वाली जो एजुकेशन है उस पर फोकस किया जा रहा है। अब मैं फिर से यहाँ पर एक नया क्वेश्चन बना रहा हूँ, पढ़ा चुका हूँ मैं कि एग्रीकल्चर एजुकेशन की शुरुआत कौन से आयोग के द्वारा सबसे पहले की गई थी। बिना चीटिंग के हुए आंसर देना है कि जो एग्रीकल्चर जो इंस्टीट्यूट है, जो एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी है, उनको स्थापित करने की सलाह सबसे पहले कौन से आयोग द्वारा दी गई थी। ए आई सी टी को फंड देने का काम कौन करता है भाई? टेक्निकल यूनिवर्सिटियों को फंड देता है ए आई सी टी, लेकिन ए आई सी टी को फंड कौन देता है, नैक को फंड कौन देता है, यूजीसी को फंड कौन देता है? इनके आंसर आप बताओ। ए ICAR भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद, हमारे दिमाग में सेट हो चुकी बात कि जितने भी एग्रीकल्चर से रिलेटेड इंस्टीट्यूट है, जितने भी एग्रीकल्चर से रिलेटेड कोर्स हैं, इन सभी को मान्यता देना और इन सभी के मान्यता को रद्द करना, इनका प्रत्यायन करना, इनका मूल्यांकन करना और साथ ही साथ इनकी क्वालिटी में सुधार करना, इस तरीके के तमाम काम कौन करता है? ICAR करता है। ICAR है जो एग्रीकल्चर मिनिस्ट्रियल के अंडर आता है, ये कृषि मंत्रालय के अधीन आता है और एक ये स्वायत्तशासी संस्थान है। कैसी है? स्वायत्तशासी संस्थान है। ICAR का मुख्यालय जो दिल्ली में है। भारतवर्ष में बागवानी, मत्स्यिकी, पशु विज्ञान सहित कृषि के क्षेत्र में संबंध, समन्वय, मार्गदर्शन और अनुसंधान प्रबंधन एवं शिक्षा के लिए परिषद सर्वोच्च निकाय है। ठीक है, तो ये आपको स्पेशली ध्यान रखना है। ठीक है, तो भारतवर्ष में बागवानी, बागवानी एग्रीकल्चर है, मत्स्य पालन ये भी एग्रीकल्चर के अंडर में आता है, पशुपालन ये भी एग्रीकल्चर के अंडर में ही आता है। और इस तरीके से मतलब एग्रीकल्चर से जुड़े हुए जितने भी सेक्टर हैं और उन सभी सेक्टरों से रिलेटेड जितने भी इंस्टीट्यूट हैं, जितने भी हायर एजुकेशनल इंस्टीट्यूट हैं, जितने भी यूनिवर्सिटी हैं और जितने भी कोर्स हैं, उन सभी की गुणवत्ता में सुधार करना, उन सभी को मान्यता देना, मान्यता रद्द करना, प्रत्यायन करना, मूल्यांकन करना, इस तरीके के तमाम काम ICAR करता है। ठीक है, अब उसके बाद में हम बात करते हैं कृषि में उच्च शिक्षा के क्षेत्र में उत्कृष्टता बढ़ाने में परिषद की महत्वपूर्ण भूमिका रही है। ठीक है, एग्रीकल्चर जो एजुकेशन है उसकी क्वालिटी को बढ़ाने में ICAR का बहुत बड़ा योगदान रहा है। ICAR की स्थापना उन्नीस सौ उनतीस में की गई थी। 1929 में ICAR की स्थापना हुई थी, जिसका ऑफिस कहाँ पर है? दिल्ली में।
अब उसके बाद में हम NAEAB के बारे में और पढ़ लेते हैं। आज बहुत लंबी क्लास नहीं चलेगी क्योंकि मम्मी से बीमार हो रही हैं, उनकी हर 20 दिन बाद में दवाइयाँ चेंज होती हैं, तो मेरे को फिर दवाइयाँ देने, दवाने के लिए जाना है, डॉक्टर के पास जाना है मतलब ओवरऑल। अब NAEAB का फुल फॉर्म क्या होगा? National agriculture education accreditation board, ठीक है। अब ये भी क्या है भाई, ICAR, जैसे AICET से अपना काम नहीं संभल पाया तो उसने NBA को बना दिया। इसी तरीके से ICAR के पास जब वर्कलोड हो गया तो उसने NAEAB को बना दिया, ठीक है। उसको बोल दिया भाई तू बन और तू थोड़ा बहुत काम तू कर, जिससे मेरा वर्कलोड कम हो जाए, मैं बहुत ही अच्छे से शांतिपूर्वक तरीके से सही ढंग का डिसीजन ले पाऊँ, ठीक है। तो जैसे AICT ने NBA को बनाया, दोनों टेक्निकल एजुकेशन से जुड़े हुए हैं, दोनों में सबसे मेनली अंतर एक ही है, यूनिवर्सिटी और कोर्स दोनों को मान्यता देने से रिलेटेड दोनों के बीच में एक डिफरेंस है जो आपको खुद को बताना है, क्योंकि मैं कल पढ़ा चुका हूँ, ठीक है। अब देखो NAEAB और ICAR के द्वारा एक स्थापित संस्था है एवं NAEAB ICAR के अंतर्गत आने वाली शिक्षण संस्थानों का मूल्यांकन करने वाली इकाई है। अब देखो यहाँ पर एक बहुत बड़ा ट्विस्ट आया है कि जितने भी शिक्षण संस्थान हैं, एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट से रिलेटेड जितने भी इंस्टीट्यूट हैं, उन सभी का मूल्यांकन कौन करता है? ICAR नहीं करता, बल्कि NAEAB करता है। कौन करता है? NAEAB करता है। नेशनल, इसकी फुल फॉर्म बताओ, national education, national agriculture education accreditation board करता है। कृषि से संबंधित कोर्स चलाने के लिए विश्वविद्यालय को NABA से मान्यता लेना पड़ता है। अब यहाँ से दोनों बातें आपको ध्यान में रखना है भाई साहब। NAEAB ICAR के अंडर में आने वाली जितने भी शिक्षण संस्थान हैं उनका मूल्यांकन करता है। जितने भी नए कोर्स चलते हैं, चाहे फिर वो कोर्स स्नातक से रिलेटेड हो, चाहे प्रस्नातक से रिलेटेड हो और चाहे पीएचडी से रिलेटेड हो, उन सभी कोर्सों को मान्यता लेना पड़ता है। किससे? NAEAB से मान्यता लेना पड़ता है। तो जैसे बीएससी में एग्रीकल्चर से हम बीएससी करते हैं, एग्रीकल्चर से हम एमएससी करते हैं, जेट करते हैं, ICAR से बीएस, बीएससी करते हैं, या एग्रीकल्चर से हम पीएचडी करते हैं, या वेटनरी, ध्यान रखना वेटनरी की जो पढ़ाई होती है ना वो भी किसके अंडर में आती है? ICAR के अंडर में आती है, क्योंकि वेटनरी का डॉक्टर कौन होता है? पशुओं का डॉक्टर होता है, ठीक है। तो एग्रीकल्चर और इससे संबंधित जो भी सेक्टर जुड़े हुए हैं, जैसे फिशिंग का सेक्टर जुड़ा हुआ है, और हॉट, हॉर्टिंग का, हॉर्टिकल्चर का सेक्टर जुड़ा हुआ है जिसको हम बागवानी बोलते हैं, पशुपालन का सेक्टर जुड़ा हुआ है, तो ये सारे के सारे ICAR के अंडर में आते हैं। और इनसे रिलेटेड जितने भी इंस्टीट्यूट हैं उनको मान्यता किससे लेनी पड़ती है? NAEAB से लेनी पड़ती है। इनको जो, जो इनसे रिलेटेड जितने भी कोर्स हैं उनको मान्यता कहाँ से लेनी पड़ती है? NABA से लेनी पड़ती है। अब देखो भाई साहब, यहाँ से फिर मैं एक नई बात समझा रहा हूँ, आपको ध्यान से सुनना, ठीक है। मैंने अभी थोड़ी सी जस्ट एक लाइन थोड़ा सा गलत बोल दिया है, आपको यदि ध्यान हो, आप पूरे फोकस के साथ पढ़ रहे हो, तो वो लाइन मेरी नोट हो गई होगी कि मैंने गलत क्या बोला है। और यदि हवा में चल रहा है आपकी ये क्लास, मेरी आवाज़ हवा में जा रही है, तो भाई फिर तो कहना ही क्या है। अब देखो मैंने क्या गलत बोला है। देखो मैं ICAR और NAEAB इन दोनों को लेता हूँ। देखो जैसे मैंने AICT ले लिया और यहाँ पर NBA ले लिया, ठीक है। अब देखो दोनों में कॉमन क्या है, दोनों में सबसे मेनली कॉमन क्या है कि जितने भी टेक्निकल इंस्टीट्यूट हैं, जितने भी टेक्निकल यूनिवर्सिटी हैं, उनको मान्यता देने का काम कौन करता है? AICT करता है। जितने भी एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी हैं, जितने भी एग्रीकल्चर इंस्टीट्यूट हैं, जितने भी फिशिंग इंस्टीट्यूट हैं, जितने भी हॉर्टिकल्चर से रिलेटेड इंस्टीट्यूट हैं, या जितने भी एग्रीकल्चर से रिलेटेड हायर इंस्टीट्यूट हैं, उन सभी को मान्यता देने का काम कौन करता है? ICAR करता है। जितने भी टेक्निकल कोर्स हैं उनको मान्यता देने का, टेक्निकल कोर्सों की मान्यता रद्द करने का काम कौन करता है? NBA करता है। उसी तरीके से जितने भी एग्रीकल्चर से रिलेटेड कोर्स हैं, चाहे वो बीएससी का हो, चाहे एमएससी का हो और चाहे पीएचडी का हो, एग्रीकल्चर से रिलेटेड जितने भी कोर्स हैं उनको मान्यता देना और मान्यता रद्द करने का काम कौन करता है? NAEAB करता है। तो इंस्टीट्यूटों से तो जुड़े हुए हैं ICAR, AICT, और कोर्सों से जुड़ा हुआ है कौन कौन? NAEAB और NBA। ठीक है, ध्यान रहे NBA को किसने बनाया? AICT ने बनाया, तो NBA को फंड कौन देता है? AICT देता है। ICAR को किसने बनाया, सॉरी NAEAB को किसने बनाया? ICAR ने। तो जाहिर सी बात है ICAR ही क्या करता है? NAEAB को फंड देने का काम करता है। ठीक है, अब हम थोड़ा आगे बात करते हैं। NAEAB से मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालयों को ICAR के द्वारा वित्त पोषण किया जाता है। NAEAB का जो मेन ऑफिस है वो न्यू दिल्ली में है। ठीक है, इसके कुछ क्षेत्रीय ऑफिस हैं जैसे कोलकाता में है, मुंबई में है और बेंगलोर में है, ये इसके रीजनल ऑफिस हैं। NAEAB की स्थापना उन्नीस सौ छियानवे में की गई थी। अब आपको बताना है कि ICAR की स्थापना कब हुई थी, मैंने अब भी पढ़ा है आपको। ठीक है, तो ये सारी चीज़ें आपको अच्छे से याद होनी चाहिए। अब आता है NABET, ये हम पढ़ेंगे कल, ये ट्रेनिंग से रिलेटेड है, जहाँ पर ट्रेनिंग की बातें चलेंगी, प्रशिक्षण की बातें चलेंगी। ठीक है प्यारे साथियों, कभी-कभी ऐसी प्रॉब्लम्स होती रहती हैं और वो एक समाज से जुड़ी हुई चीज़ें हैं, ये, ये हमें करनी पड़ती हैं, ये भी हमारी एक रेस्पॉन्सिबिलिटी होती है। तो इसलिए मेरे को वहाँ पर जाना है और दिखा के मम्मी जी को टैबलेट वगैरह दिला के फिर आना है।
और आज बस इतनी क्लास होगी। अब ये तो आपको लाइफ टाइम तक ही वो करना पड़ेगा, जब तक मेरे से पढ़ोगे तब तक हर बीस दिन में मम्मी जी आएंगी दिखाने के लिए, उनको टैबलेट वगैरह दिलाना होगा, और ताऊ जी आएंगे बीस दिन में ही, ठीक है। दोनों को मैंने एक साथ बुला लिया, तो इससे क्या होगा, अलग अलग टाइम वेस्ट नहीं होता, ठीक है प्यारे साथियों। बहुत बहुत धन्यवाद आपको देखने के लिए, thanks, bye.